So hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी BankNifty के ऊपर। मंडे के लिए हमारे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी BankNifty के ऊपर डेली एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ। साथ ही साथ मैं एजुकेशन पर्पस के ऊपर भी वीडियोस अपलोड करती हूँ। आपको मेरे चैनल के ऊपर टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, Option chain analysis के ऊपर ऑलरेडी अपलोडेड वीडियो मिल जाएंगे। साथ ही साथ मैं स्टॉक एनालिसिस भी यहाँ पे इस चैनल के ऊपर वीडियोस अपलोड कर देती हूँ। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट बात ये बताना चाहूँगी कि Upstox ने हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ही बढ़िया ऑफर लेके आया है, जहाँ पे आपको एक फ्री डिजिटल गोल्ड मिल रहा है एवरी साइन अप के ऊपर। जी हाँ, आपको एक फ्री डिजिटल गोल्ड मिल रहा है, साथ ही साथ आपको एक free demat and trading account मिल रहा है, zero brokerage on stocks, mutual funds, digital gold, IPO and NFS. So ये सारे बेनिफिट्स आपको Upstox प्रोवाइड कर रहा है। तो जल्दी से अपना अकाउंट जो है वो Upstox के साथ ओपन कर लीजिएगा। आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Upstox की अकाउंट ओपनिंग लिंक जो है वो मिल जाएगी। और Upstox को मैं इसीलिए रिकमेंड करती हूँ क्योंकि मैं खुद वहाँ से ट्रेडिंग करती हूँ और मेरा अब तक का एक्सपीरियंस Upstox के साथ बहुत ही बढ़िया है। तो आपको भी अपना demat account Upstox के साथ ओपन कर लेना चाहिए। सो, अपना अकाउंट Upstox के साथ ओपन कर लीजिएगा। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो निफ्टी के साथ। तो देखिए निफ्टी की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो निफ्टी ने फाइनली 800 के ऊपर हमें क्लोजिंग दी है। और बात करें अभी तो कैंडल जो फॉर्म हुई है वो एक इनडिसिसिव फॉर्मेशन हुई है डेली चार्ट के ऊपर। तो वीकली चार्ट अगर हम लोग देखें निफ्टी का, तो वीकली चार्ट के ऊपर एक बुलिश कैंडल निफ्टी ने फॉर्म की है। लगातार तीन वीक से निफ्टी हमें बुलिश फॉर्म में दिखाई दे रहा है और बुलिश कैंडल जो है वो वीकली स्केल के ऊपर फॉर्म हो रही है। और अगर हम लोग ये तीन दिन की बात करें तो निफ्टी हायर हाइज और हायर लोज फॉर्मेशन दे रहा है पिछले तीन दिन से। तो यहाँ से अगर हम लोग रैली की बात करें तो देखिए 900 तक तो ये रैली डेफिनेटली जाएगी।
अगर 900 के ऊपर सस्टेनेबल मूव आता है तो हम लोग नेक्स्ट टारगेट 15,050 एंड 100 का लेवल देख रहे हैं। आगे की बात हम लोग तभी करेंगे जब निफ्टी 15,000 के ऊपर सस्टेन हो जाएगा तभी। So market witness extension in the trend and that started yesterday after breaching the important level of 700। तो कल जैसे ही 700 का लेवल निफ्टी ने पार किया तो वो जो एक्सटेंशन था, वो जो मोमेंटम था, वो आज हमें कंटिन्यू दिखाई दिया निफ्टी के अंदर। तो अभी ये रैली जो है वो 900 तक तो जाएगी, though it is subject to further price action, but if the market breaks the level of 14,900 and sustains above the level, a new bullish rally will take place till the levels of 15,100 and 200. So all जो indicators है वो भी फिलहाल इस रैली को सपोर्ट कर रहे हैं, वो भी पॉजिटिव ही हमें दिखाई दे रहे हैं। तो अगर निफ्टी 900 के ऊपर सस्टेन हो जाता है और 900 को क्लोजिंग बेसिस के ऊपर नहीं तोड़ता है तो ये रैली एक्सटेंड होती जाएगी 15,200, 300 तक भी। सो, अभी हम लोग फर्स्ट निफ्टी का ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। सो, अभी मेरे सामने निफ्टी का ऑप्शन चेन डेटा है नेक्स्ट एक्सपायरी का। तो कॉल साइड में अगर देखें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ दिखाई दे रहा है वो 15,000 के ऊपर है और 15,200 के ऊपर है। तो देखिए जैसे मैंने अभी आपसे बात की कि अगर सस्टेनेबल मूव आता है 14,900 के ऊपर तो निफ्टी हमें 15,200 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। वही आज सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग भी हमें 15,200 के ऊपर दिखाई दे रही है। तो अपसाइड के लिए निफ्टी के लिए दो इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, फर्स्ट 15,000 का और सेकंड 15,200 का। तो अभी इस ऑप्शन चेन डेटा के ऊपर से अगर हम लोग देखें तो निफ्टी के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है वो 15,000 का लेवल है। तो मैंने ये पहले भी कहा है कि अगर निफ्टी इस जोन के ऊपर चला जाता है तो डेफिनेटली हम लोग 15,000 तक तो निफ्टी को बढ़ते हुए देखेंगे ही देखेंगे। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा कि 14,900 अगर निफ्टी सस्टेन करता है तो यहाँ से डेफिनेटली 15,200 तक की निफ्टी की ये जो रैली है वो कंटिन्यू रह सकती है। तो बीच में एक रेजिस्टेंस है छोटा, वो था, वो है 14,900 का लेवल। अगर इसको अच्छे से होल्ड रखा तो बुलिश मोमेंटम जो है वो निफ्टी के अंदर आता हुआ हम लोग देख सकते हैं। फिर ये जो निफ्टी का करेक्शन फेज था या फिर हम लोग कह सकते हैं जो निफ्टी शॉर्ट टर्म के लिए बेरिश हुआ था वो अभी अगर 14,900 पार करता है तो वो बेरिश जो बेरिशनेस जो है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा और यहाँ से निफ्टी हमें बुलिश रैली की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये अपसाइड की बात हो गई। डाउन साइड की अगर बात करें तो देखिए सब, आ, सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दो लेवल के ऊपर है, 14,500 और 14,000 के तरफ। वही आज सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हुई है 14,800 के ऊपर। तो इसी वजह से निफ्टी जो है वो आज 14,800 क्लोजिंग बेसिस के ऊपर पार कर पाया और इसके ऊपर की क्लोजिंग हमें मिली है आज। तो 14,800 के ऊपर अच्छा खासा सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर मंडे की बात करें तो अगर निफ्टी ने 14,800 ऐसे ही होल्ड रखा तो निफ्टी 900 और 950 तक हमें मंडे को ही जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन अगर 800 ब्रेक होता है तो फिर से डाउन साइड के लिए 650 700 के जोन में निफ्टी हमें जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 14,800 का लेवल मंडे के लिए। अगर ये ब्रेक होता है या फिर आगे चल के क्लोजिंग बेसिस के ऊपर निफ्टी इस, इस लेवल के नीचे जाता है या फिर 700 के नीचे जाता है तो फिर से वही कंसोलिडेशन 14,500 से लेके 800 के बीच में हम लोग देख सकते हैं निफ्टी के अंदर। वही जैसे मैंने आपसे कहा है कि क्रूशियल और इम्पोर्टेंट डाउन साइड के लिए सपोर्ट रहेगा निफ्टी के लिए 14,500 का लेवल। अगर 14,500 क्लोजिंग बेसिस के ऊपर ब्रेक हो गया तो यहाँ से और ज़्यादा वीकनेस निफ्टी के अंदर बढ़ती हुई हम लोग देख सकते हैं। सो निफ्टी के लिए ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया है, तो चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर निफ्टी के। सो अभी मेरे सामने निफ्टी का one day candlestick pattern chart है। So market held 14,700 smartly. We need to see if these levels can hold on Monday. If it can, we should be headed towards 15,200 and 300. अगर नहीं तो यहाँ से we will retrace back to the support levels of 14,400 and, uh, holding 14,400 is imperative for the Nifty. So यहाँ से अगर निफ्टी जो है वो डाउन साइड के लिए फिर से आ जाता है तो 14,400 का इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल रहेगा निफ्टी 50 के लिए। तो आज की अगर बात की जाए, निफ्टी आज, निफ्टी की आज ओपनिंग कहाँ पे हुई थी? सो, आज निफ्टी की ओपनिंग हुई थी 14,816 के पास और वहाँ से निफ्टी ने जो है वो 14,863 का हाई किया और जैसे ही अपने नेक्स्ट रेजिस्टेंस के पास पहुंचा, यानी कि 850 के ऊपर निफ्टी के लिए एक रेजिस्टेंस था, तो उस रेजिस्टेंस के पास पहुंचने के बाद निफ्टी के अंदर गिरावट जो है वो हमें आती हुई दिखाई दी और वहां से निफ्टी ने 14,765 का लो किया था। तो मैंने आज टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो थे वो यहाँ पे बता दिए थे, जो मैं यूज़ करती हूँ वो सारे लेवल्स मैंने यहाँ पे मेंशन किए थे। और अगर आपने मुझे अभी तक टेलीग्राम के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। मैं यहाँ पे भी आपको इम्पोर्टेंट लेवल्स एवरी डे के लिए डालती हूँ, लाइव मार्केट में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है वो डालती हूँ, तो वहाँ पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। सो, अभी देखिए निफ्टी ने डेली चार्ट के ऊपर एक इंडिसिसिव फॉर्मेशन किया हुआ है और आज का लो था 14,765 का। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो 765 के सपोर्ट के पास से हमें अच्छी खासी रिकवरी आती हुई दिखाई दी और फिर से निफ्टी ने जो है वो 850 के ऊपर जाने के लिए ट्राई किया, लेकिन निफ्टी जो है वो 850 पार नहीं कर पाया। तो डेज लो के यहाँ से हमें अच्छी खासी रिकवरी आती हुई दिखाई दी। तो ये बात मैंने पहले भी आपसे कही है कि देखिए इंट्राडे में आप बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपना सकते हो। हमें जो अभी मार्केट दिखाई दे रहा है वो सेलिंग तो आ रही है, लेकिन सपोर्ट के पास से अच्छा खासा हमें एक बाउंस बैक भी देखने को मिल रहा है। तो निफ्टी ने आज 850 के ऊपर जाने के लिए फिर से ट्राई किया, लेकिन नहीं हो पाया और फिर से हमें डाउन साइड के लिए आता हुआ निफ्टी जो है वो दिखाई दिया था। और अभी फिलहाल क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 823 के पास निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। तो यहाँ से आगे की अगर बात की जाए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स की, तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा निफ्टी 50 के लिए यहाँ से 14,760 का लेवल। अगर निफ्टी इस लेवल के नीचे टिक जाता है या फिर ट्रेड करता है नेक्स्ट सेशन में 30 से 40 मिनट के लिए, तो यहाँ से निफ्टी हमें 14,710 और 14,680 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। फिर डाउन साइड के लिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे और जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे निफ्टी के लिए वो फर्स्ट तो 14,850 का लेवल है। अगर इसके ऊपर निफ्टी सस्टेन कर लेता है मंडे को, तो यहाँ से ये जो रैली है वो हमें 14,910 और 14,930 तक जाती हुई दिखाई दे सकती है। तो ये सपोर्ट और ये रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे निफ्टी 50 के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं वो प्लीज़ अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी निफ्टी के लिए तो हमने देख लिया है, तो चलते हैं अभी बैंक निफ्टी के ऊपर।
तो BankNifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? तो निफ्टी बैंक की जो क्लोजिंग आई है वो आई है 32,904 के पास। तो निफ्टी बैंक जो है वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। और क्लोजिंग की बात करें तो निफ्टी तो 800 के पार चला गया है, लेकिन BankNifty को 33,000 पार करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपसे कहा था कि अगर निफ्टी बैंक 32,850 के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में ही हम लोग निफ्टी बैंक को 33,000 और 33,300 के तरफ बढ़ते हुए देख सकते थे। तो आज निफ्टी बैंक ने 259 तक का हाई किया था और वहां से फिर से हमें गिरावट जो है वो निफ्टी बैंक के अंदर आती हुई दिखाई दी। और अभी अगर बात करें तो क्लोजिंग जो है वो 33,000 के नीचे ही मिली है। तो पहले हम लोग option chain data Nifty bank का देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पे है। तो कॉल साइड में अगर देखें सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो है 34,000 के लेवल के ऊपर और 33,000 के ऊपर। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ एनालिसिस के लिए है नहीं। मैंने जैसे आपको कहा था 33,000 का अगर रेजिस्टेंस पार कर लिया निफ्टी बैंक ने तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस 34,000 का लेवल रहेगा और हमारा जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो 34,000 का लेवल ही रहेगा। तो यहाँ से दो रेजिस्टेंस निफ्टी बैंक के लिए हैं अपसाइड के लिए। डाउन साइड की बात करें तो देखिए सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो 32,000 के ऊपर और नेक्स्ट 31,000 के ऊपर। तो देखिए जैसे पहले भी मैंने बात की है कि अगर निफ्टी बैंक 32,000 ब्रेक करता है डाउन साइड के लिए तो यहाँ से और 1000 से 1500 पॉइंट्स की गिरावट हम लोग निफ्टी बैंक के अंदर देख सकते हैं। और जब तक इस लेवल को होल्ड रख रहा है निफ्टी बैंक के चांसेस बने हुए हैं 34,000 के। लेकिन अगर जल्दी से जल्दी निफ्टी बैंक ये लेवल पार नहीं करता है तो डाउन साइड के लिए निफ्टी बैंक वीक होता हुआ दिखाई देगा और यहाँ पे चांसेस है फिर 32,000 के टूटने के भी। सो अभी ऑप्शन चेन डेटा देख लिया है तो चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर निफ्टी बैंक के। सो अभी मेरे सामने डेली चार्ट है निफ्टी बैंक का और एक बेरिश कैंडल निफ्टी बैंक ने फॉर्म की है सेकेंड डे पे भी। तो अगर यहाँ से आगे की बात करें तो देखिए सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 32,750 का लेवल। अगर इसको ब्रेक कर दिया निफ्टी बैंक ने तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 32,550 का लेवल। वही ये दोनों सपोर्ट अगर होल्ड नहीं होते हैं तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें 32,310 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 33,080 का लेवल, नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 33,310 का लेवल और इसके बाद में 33,510 का लेवल। ये निफ्टी बैंक के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी।
और अगर आपने चैनल मेंबरशिप मेरी अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो प्लीज़ जल्दी से कर लो। चैनल मेंबरशिप के अंदर आपको extra guidance videos, levels, strategies मिलती हैं निफ्टी, BankNifty और स्टॉक्स के ऊपर। कम्युनिटी में यहाँ पे चैनल मेंबरशिप वालों के लिए इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ होती है, जैसे कि कौन से स्टॉक को बाय करना है, निफ्टी BankNifty के अंदर क्या लेवल्स आपको क्या पोजीशंस लेनी चाहिए, एक्सपायरी के लिए स्ट्रैटेजी डालती हूँ, तो ये सारे जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ होती है वो मैं चैनल मेंबरशिप के अंदर डालती हूँ और आपको वो कम्युनिटी में मिल जाएंगी। ये सारे बेनिफिट्स आपको चैनल मेंबरशिप के अंदर मिलते हैं, तो जल्दी से चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है और जिन्होंने भी प्लैटिनम मेंबरशिप ली हुई है उनको मैंने अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है जो आपको कम्युनिटी टैब में मिल जाएगा। तो अगर मिस किया है किसी ने प्लैटिनम वालों में से तो वो देख लीजिएगा, वहाँ पे मैंने आपको पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है और आप मुझे व्हाट्सएप पे या फिर टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो। और टाइमिंग रहेगा सुबह 11 AM से दोपहर के 3 PM के बीच में, तो ये टाइमिंग है। इसी बीच में प्लीज़ मुझे मैसेज कर दिया करो, कॉल मत किया करो क्योंकि कॉल मैं नहीं उठाऊंगी। व्हाट्सएप कर दो या फिर टेलीग्राम कर दो, मैं वहाँ पे आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and trade carefully.